दोस्तों, आपने locomotive के सीरीज़ देखे होंगे, W D P one, W D P four, W D P two, W D P two D, इस तरह से। ऐसे ही इलेक्ट्रिक locomotive में होते हैं W A P one, W A P two, W A P three A, इस टाइप से। आपने W A P five four देखा होगा, आपने डब्ल्यू ए पी फाइव देखा होगा, आपने डब्ल्यू ए पी सेवन देखा होगा, लेकिन आपने डब्ल्यू ए पी सिक्स नहीं देखा। जी हाँ दोस्तों, आज उसी पे चर्चा करेंगे कि डब्ल्यू ए पी सिक्स कहाँ चले गए। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों स्वागत करता हूँ एक और न्यू वीडियो के साथ, information के साथ, indianrailways with DRX। तो दोस्तों, भारतीय locomotive वर्ग wap6 यानी कि डब्ल्यू ए पी सिक्स पच्चीस kilo volt A C electric locomotive का एक वर्ग था जो 1990 के दशक के मध्य में चितरंजन locomotive वर्कर्स यानी कि अपने सी एल डब्ल्यू के indianrailway द्वारा विकसित किया गया था। मॉडल का नाम wap6, इससे आप समझ ही गए होंगे, मैंने बहुत बार बताया हुआ है। अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में सेवा में प्रवेश किया गया था और उन्नीस सौ पचानवे से उन्नीस सौ अठानवे के बीच सी एल डब्ल्यू ने कुल सत्रह डब्ल्यू ए पी सिक्स इकाइयाँ बनाई। डब्ल्यू ए पी सिक्स का उद्देश्य सफल डब्ल्यू ए पी फोर का तेज़ संस्करण होना था, लेकिन ये 105 किलोमीटर प्रति घंटे की उच्च गति तक सीमित थे, इसलिए यह विफल हो गए थे। सब, अब सभी इकाइयों को डब्ल्यू ए पी फोर में संशोधित कर दिया गया है और सभी को आसनसोल शेड में रखा गया था, लेकिन इनका जब रूपांतरण हुआ तो इन्हें हावड़ा शेड में स्थानांतरित यानी कि स्थानांतरण कर दिया। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ दोस्तों, शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा।